हेलो गाइस, अभी जो सर्किट आप देख रहे हैं ये छोटा सा एक सर्किट बहुत ही काम आपके आ सकता है आपके इक्विपमेंट को से, सेफ रखने के लिए। अभी जो आप देख रहे हैं ये एक relay और दो एलईडीज़ के अंदर है, एक रेड है तो एक ग्रीन है। गाइस ये जो एलईडी है इंडिकेशन के लिए और ये जो relay आप देख रहे हैं ये एक प्रोटेक्टिव डिवाइस की तरह यहाँ पर काम कर रही है। अगर बात करते हैं एक इक्विपमेंट की, कोई भी इक्विपमेंट हो सकता है। ये हमारे पास एक इक्विपमेंट है यानी कि मोटर है। ये एक्चुअल में अगर आपको प्रोटेक्ट करना है या फिर कभी-कभी क्या होता है लाइन के अंदर या फिर वोल्टेजेस जो आते हैं उसके जो वायर्स होते हैं उसके वायर्स आपस में टच हो जाते हैं, जिसकी वजह से हमारा जो इक्विपमेंट है वो ख़राब हो सकता है। पीछ-, पीछे जो सप्लाई लगी होती है या फिर बैटरी वो ख़राब हो सकती है। तो उसे प्रोटेक्ट करने के लिए हमने यह इक्विपमेंट तैयार किया है। तो इस इक्विपमेंट को कंट्रोल करके देखते हैं कैसे ये प्रोटेक्ट करता है इस सर्किट को। और अभी जो आप देख रहे हैं ये है एक वेरिएबल पावर सप्लाई, ये भी हमने घर पर ही आसानी से बनाई है। इसका भी वीडियो आपको जल्दी से देखने को मिलेगा। तो इसके अंदर आप देख रहे हैं इसके अंदर है एक variable point. Variable point means यहाँ पर जीरो से लेके बारह वोल्ट तक आप वेरी करा सकते हैं। तो ये, अ, एक्चुअल में एक, अ, कांस्टेंट वोल्टेज अडेप्टर था, यानी कि ट्वेल्व वोल्ट का एक अडेप्टर था, लेकिन हमने, अ, जो लैब के लिए बनाई है ये स्पेशल सप्लाई, जिससे आप जीरो वोल्ट से लेके बारह वोल्ट तक कोई भी वोल्टेजेस यूज़ कर सकते हैं। तो आइए इसे सप्लाई देते हैं इक्विपमेंट को और चेक करते हैं इसका परफॉर्मेंस कैसा होता है गाइस। तो ये इनपुट है इस साइड, इसका सर्किट डायग्राम आपको साइड में देखने को मिल जाएगा। आसानी से आप घर पर इस सर्किट को ट्राई कर सकते हैं और अपने इक्विपमेंट को सेव कर सकते हैं या फिर उसकी लाइफ बढ़ा सकते हैं। ठीक है, तो अभी जो येलो वायर आप देख रहे हैं ये इसका पॉजिटिव है, तो पॉजिटिव की तरह इस येलो वायर को हम यूज़ कर रहे हैं। और जो ग्रीन वायर है ये इसका नेगेटिव है, तो ग्रीन वायर को हम नेगेटिव की तरह यूज़ कर रहे हैं। तो यहाँ पर हमारे प्रॉपर कनेक्शन हो चुके हैं। अभी वोल्टेजेस जो है इस पर हमने कुछ मेंशन किया है वोल्टेजेस, तो शायद आपको क्लियर नहीं हो रहा होगा क्योंकि ये मार्कर से यहाँ पर मेंशन है। तो अभी छः वोल्ट के आसपास हमने किया है, सात वोल्ट भी आप कर सकते हैं क्योंकि हमारे पास जो मोटर है उसका वोल्टेजेस रेटिंग बहुत कम है। तो अभी यहाँ पर इसके अंदर अप्लाई करते हैं, दो सौ बीस वोल्ट आ चुके। तो इसे रीसेट करने के लिए आपको यहाँ पर एक बटन भी आप लगा सकते हैं। अब बारी है इसकी टेस्टिंग की, तो टेस्टिंग के लिए दो सौ बीस वोल्ट आपको यहाँ पर देना है इस एडेप्टर को चलाने के लिए। पावर ऑन करना है तो ये एडेप्टर दो सौ बीस वोल्ट को कन्वर्ट करेगा जीरो से बारह वोल्ट के अंदर डीसी के अंदर। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं ये जो सर्किट आप देख रहे हैं यहाँ पर आपको एक्चुअल में एक पुश बटन यूज़ करना है या फिर आप रीसेट के लिए कोई एलिमेंट ले सकते हैं। तो अभी जो मोटर है वो मूव कर रहा है, यानी कि अच्छे से काम कर रहा है। तो अभी देखते हैं इस एक्सपेरिमेंट को करके। तो ये जो वायर आप देख रहे हैं जो मोटर के अंदर आ रही है वोल्टेजेस के लिए, तो यहाँ पर ये टच करते हैं या फिर शॉर्ट करते हैं। तो जैसे ही हमने शॉर्ट किया, यहाँ पर एक रेड एलईडी का जो वार्निंग एलईडी है वो ग्लो होती हुई आपको नज़र आ रही होगी। तो इस तरह से आपको रीसेट करना है और जो ग्रीन एलईडी है ये ऑटोमेटिक ऑफ हो जाएगी। तो इस तरह से ये प्रोटेक्टिव सर्किट काम करता है। तो आप घर पर ही आसानी से इस सर्किट को बना सकते हैं। तो अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक।
स्विच को ऑन ऑफ करते हैं तब तक ये ग्लो होता है या फिर ऑफ होता है। लेकिन आज देखने वाले एक स्पेशल सर्किट गाइस, अभी जो सर्किट आप देख रहे हैं ये सर्किट कुछ ही कंपोनेंट्स की हेल्प से हमने बनाया और ये काफ़ी यूजफुल सर्किट है गाइस। अभी जो सर्किट आप देखें ये पूरा जो सर्किट है ये ऑटोमेटिक इस स्ट्रक्चर को कंट्रोल करेगा। इसके अंदर आप देख रहे हैं कि बी सी फाइव फोर सेवन जो एन पी एन ट्रांजिस्टर है आप कहीं पर भी आसानी से मिल सकता है किसी भी मार्केट के अंदर। और जो आप देख रहे हैं मेन जो इसके अंदर कंपोनेंट है वो है L D R. L D R means light depend resistor. Guys इसकी रजिस्टिविटी कम होती है, जैसे इसके ऊपर कोई भी लाइट रेज इसके ऊपर पड़ता है तो ये रजिस्टिविटी कम करता है, तो इसकी एक खास बात होती है। ये जो आप देख रहे हैं ये एक वेरिएबल रजिस्टेंस है जो हंड्रेड के का है गाइस। इसे आ, हमें अच्छा सा बनाने के लिए यानी कि एक एडजस्टेबल सर्किट बनाने के लिए अगर आप चाहते हैं कितना डार्कनेस या फिर कम या फिर ज़्यादा, वो आप यहाँ से सेट कर सकते हैं क्लॉकवाइज या फिर एंटी क्लॉकवाइज मूव करने पर। अगर रात होती है तो ऑटोमेटिक जो आपका एलईडी होगा यानी कि बल्ब होगा या कोई भी बल्ब हो सकता है उसे ऑटोमेटिक एडजस्ट कर लेगा। Then उसके बाद आप यहाँ से वैल्यू को इसकी सेट कर सकते हैं। वैल्यू सेट करने के बाद ये ऑटोमेटिक इस एलईडी बल्ब को ऑन ऑफ करेगा। जैसे ही दिन होगा तो ये ऑन हो जाएगा, सॉरी ऑफ हो जाएगा। अगर रात होगी तो ये ऑन हो जाएगा नॉर्मली ये सर्किट। अभी जो आप देख रहे हैं इसके अंदर एक relay है फाइव वोल्ट का और एक डायोड है वन एन चार हज़ार सात और ये हंड्रेड के का एक रेजिस्टेंस है। केवल इन्हीं कंपोनेंट्स के हेल्प से हमने बनाया। इसे चलाने के लिए हम नाइन वोल्ट की बैटरी का यूज़ करेंगे। आप चाहे तो कोई मोबाइल चार्जर का अडेप्टर भी यूज़ कर सकते हैं या फिर आप चाहे तो ट्वेल्व वोल्ट का भी इसके अंदर कोई भी सोर्स लगा सकते हैं या फिर बैटरी लगा सकते हैं। आइए इसके एक्सपेरिमेंट को करके देखते हैं, इस सर्किट को यूज़ करने की कोशिश करते हैं। तो बेसिकली ये जो वायर आप देख रहे हैं इस वायर को आपको बीच से हटा देना है और ये जो कनेक्शन आप देख रहे हैं ये कॉमन और नॉर्मली जो आपका एनओ होता है, नॉर्मली ओपन जो होता है उस पर हमने कनेक्ट किया हुआ है। तो आइए इसके कनेक्शन करते हैं। कनेक्शन करने के लिए आपको एक वायर यहाँ से निकाल देना है सीरीज से। कोई भी सर्किट के अंदर आपको यही करना है या फिर कोई भी लाइट के अंदर आपको यही करना है। स्ट्रीट लाइट आपने देखा होगा उसके अंदर भी यही होता है। बेसिकली सीरीज में स्विच की जगह ही आपको एक वायर कनेक्ट करना होता है। तो ये relay का वायर हमने कनेक्ट कर दिया है, इसी के माध्यम से ये कंट्रोल होना स्टार्ट हो जाएगा। बेसिकली जो सर्किट होगा यानी कि कंट्रोलर सर्किट होगा ये ऑटोमेटिक इस सर्किट को कंट्रोल करने के लिए रिस्पॉन्सिबिलिटी ले लेगा। तो आइए इसे नाइन वोल्ट देते हैं, एक बैटरी कनेक्ट करते हैं। एक्सपेरिमेंट को कंप्लीट करने के लिए हमने नाइन वोल्ट की बैटरी ली है। अभी जो आप देख रहे हैं ये पॉजिटिव है और इसका नेगेटिव है। तो पॉजिटिव में पॉजिटिव आपको कनेक्ट करना है और नेगेटिव में नेगेटिव आपको कनेक्ट करना है। गाइस आपको ध्यान से करना है।
क्योंकि आपको ये एसी वोल्टेजेस का जो यहाँ पे खतरा है वो आपको संभल के रहना है, ठीक है। तो अभी यहाँ पर हमने सर्किट कनेक्ट कर दिया है, तो सर्किट के अंदर हमने इंडिकेशन कोई भी नहीं दिया है। तो अभी इसकी सेंसिटिविटी हमने बहुत ही कम की हुई है, यानी कि हल्का सा भी डार्कनेस आने के बाद ये ऑन हो जाता है। आप देखें हल्का सा भी डार्कनेस जैसे ही आता है तो ये ऑन हो जाता है। अभी मैं ऊपर से ही यहाँ पर हल्का सा करता हूँ तो ये ऑन हो रहा है। अगर सेंसिटिविटी आपको बढ़ानी है तो यहाँ पर इसकी रजिस्टिविटी कम कर सकते हैं। तो अभी इसकी जो वैल्यू होगी वो कम हो जाएगी और इसे मूव कर सकते हैं। तो अभी आप देख रहे हैं ये आसानी से अभी कैच आउट नहीं कर पा रहा है। अगर आप क्लॉकवाइज मूव करते हैं तो ये सेंसिटिव भी हो जाता है। इस तरह से आप घर पर ही आसानी से इस प्रोजेक्ट को बना सकते हैं। तो गाइस अगर
अभी जो सर्किट आप देख रहे हैं ये सर्किट है I R F Z चवालीस मोसफेट से बना हुआ एक power control circuit, means variable power supply का ये सर्किट है। इसके अंदर कुछ कंपोनेंट्स हमने लगाए हैं और डिजिटली एक सप्लाई लेने की कोशिश की है। इसके अंदर जो मोसफेट आप देख रहे हैं I R F Z चवालीस एन, ये एन चैनल मोसफेट, और ये जो आप देख रहे हैं पोटेंशियोमीटर, वेरिएबल रेजिस्टेंस भी इसे बोल सकते हैं। 470 के इसकी वैल्यू है, आपको दिखाई दे रहा होगा 470 के तक का इसका रेजिस्टेंस ये वेरी करा सकता है। और इसके अंदर हमने दिए हुए हैं पाँच इंडिकेशन लाइट। पाँच इंडिकेशन लाइट का मतलब जो पहली लाइट है वो दो वोल्ट को प्रोड्यूस यानी कि इंडिकेट करती है, और ये पाँच वोल्ट को, ये आठ वोल्ट को, ये बारह को और ये बारह से ऊपर वोल्टेज को दिखाती है। तो ये कुछ इंडिकेट के रूप में काम करती है। अभी जो देख रहे हैं आप, ये हमारे पास है 24 वोल्ट, आप चाहे तो अलग से भी पावर सोर्स ले सकते हैं। और यहाँ पर देखते हैं इसे कंट्रोल करके कि कैसे यह सर्किट काम करता है। तो अभी जो आप देख रहे हैं इसके अंदर दो वायर है इनपुट के, तो ये इसका पॉजिटिव है और जो दूसरा वायर है ये एक इसका नेगेटिव होगा गाइस। तो नेगेटिव कॉमन होता है इसके अंदर। तो अभी देखते हैं सर्किट का परफॉर्मेंस। तो अभी जो लाइट आप देख रहे हैं इसके अंदर एक लाइट आपको दिख रहा होगा। जैसे ही आप इसे मूव करोगे तो यहाँ पर इंडिकेशन यानी कि ये जो आउटपुट है, आउटपुट वोल्टेज इंक्रीज हो रहा है इसे घुमाने से। अभी देखें जितना वोल्टेज आप चाहे उतना वोल्टेज यहाँ से ले सकते हैं। तो इस तरह से डिजिटल वेरिएबल पावर सप्लाई काम करती है। ये बहुत ही सस्ती और सिंपल, घर पर ही आप आसानी से इसे बना सकते हैं सर्किट को। तो अगर ये पसंद आ रहा है सर्किट तो आपको लाइक करना है। इसे बनाने की कोशिश करते हैं किस प्रकार से आप इस सर्किट को बना सकते हैं। आप 0.5 वोल्ट से 24 वोल्ट तक यहाँ पर वेरी करा सकते हैं। नॉर्मली ये काम भी करेगा, अच्छे से काम करता है। डेढ़ से दो एम्पियर तक आसानी से आप इस पर कंट्रोल भी कर सकते हैं। अगर आप एम्पियर ज़्यादा बढ़ाना चाहते हैं तो आपको इसके अंदर मोसफेट बढ़ाना होगा। अदरवाइज़ आप जनरल पर्पज़ के लिए यह सर्किट डिज़ाइन कर सकते हैं और बहुत ही
वैल्यूएबल एक सर्किट है जो आपके काम आने वाला है। अभी जो आप देखें इसके कनेक्शन देख लेते हैं। सपोज़ हमारे पास है तीन इक्विपमेंट, यहाँ पे आप देखें यहाँ पर 24 वोल्ट का एक सोर्स है जो डीसी सोर्स है, आप एस एम पी से ले सकते हैं या फिर बैटरी भी आप ले सकते हैं। तो यहाँ पर हमने क्या किया है गाइस, सबसे पहले जो पावर सोर्स है हमारा नेगेटिव, उसका हमने वेरिएबल रेजिस्टेंस पे कनेक्ट कर दिया है गाइस, जो आउटपुट पे भी आपको डायरेक्ट ही लेना है। तो ये इसका आउटपुट हो गया नेगेटिव, ये इनपुट हुआ और आउटपुट कॉमन होके ऐसे ही आ गया है। तो नेक्स्ट स्टेप के अंदर आपको क्या करना है, जो वेरिएबल रेजिस्टेंस का बीच वाला पॉइंट है ये आपको गेट से टच करना है, यहाँ पे गेट से आपको टच करना है। और जो थर्ड पॉइंट है ये आपको बीच वाले टर्मिनल से यानी कि ड्रेन से कनेक्ट कर देना है। ये गेट होता है, ये ड्रेन होता है और ये सोर्स होता है। सोर्स एज ए आउटपुट आप यूज़ कर सकते हैं। ये वेरिएबल आउटपुट होगा पॉजिटिव का, यानी कि ये क्या काम करेगा, ये जो वोल्टेज आप देख रहे हैं ये वोल्टेज आपको अप्लाई करना है डायरेक्ट बीच वाले टर्मिनल पे। सर्किट की वर्किंग होगी, ये जो बीच वाले टर्मिनल पे आपने 24 वोल्ट दिया है ये गेट के थ्रू इस वोल्टेज को कंट्रोल करेगा। यानी कि अगर यहाँ पर ये वन वोल्टेज देता है डिवाइड करके तो यहाँ पर आपको चार वोल्ट मिलेंगे, दो वोल्ट देता है तो आठ वोल्ट मिलेंगे। गेट पर जितना वोल्टेज कंट्रोल होगा उतना ही ये यहाँ पर पास आउट करेगा ड्रेन टू सोर्स। इस तरह से यह सर्किट काम करता है। अगर बात करें इंडिकेशन की, तो इंडिकेशन के अंदर हमने पाँच एलईडी लिया है, पाँच एलईडी, पाँचों की पाँच एलईडी हमने इस सीरीज़ में, अगर ये पॉजिटिव है तो ये नेगेटिव है, ये पॉजिटिव है तो ये नेगेटिव है, ये पॉजिटिव है तो नेगेटिव है, पॉजिटिव नेगेटिव। तो इसका माइनस इसके प्लस से कनेक्ट किया, इसका माइनस इसके प्लस से, इसका माइनस इसके प्लस से, इस तरह से हमने यहाँ पर पाँच एलईडी लगाया हुआ है। तो यहाँ पर हमें जो ये पो, ये पॉजिटिव है और ये नेगेटिव है, तो ये जो है ये नेगेटिव है और ये पॉजिटिव है। एक्चुअल में हमने सोर्स से ये कनेक्ट हुआ किया हुआ है टर्मिनल, और जो ग्राउंड है वो हमने ग्राउंड ही किया हुआ है नॉर्मल। और यहाँ पर हमने वन के का रेजिस्टेंस कनेक्ट किया है, सीरी ऐसे ही सभी को सीरीज़ में इस तरह से कनेक्ट किया हुआ है। तो इस तरह से आपको कनेक्ट करना है।